हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel L K B study channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं पॉलीटेक्निक GTI MATHS के चैप्टर सेवन्थ का पार्ट फर्स्ट। हमने इससे पहले वाली वीडियो में क्या पढ़ा था? चैप्टर सेवन्थ का Total Basic. हमने चैप्टर सेवन्थ कौन सा स्टार्ट किया था? रैखिक तथा द्विघात समीकरण। आज के इस वीडियो में हम इस पे बेस्ड क्वेश्चन करेंगे, इस चैप्टर पे बेस्ड। तो हमारा क्वेश्चन नंबर वन क्या है? यदि x equal to under root में ट्वेल्व प्लस फिर अंडर रूट में ट्वेल्व प्लस फिर अंडर रूट में twelve dash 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 infinity है तो x का तो x का एक मूल होगा। हमें x की ये एक x इक्वल टू क्या दिया है? अंडर रूट में ही दिया है। तब हमें x का एक क्या पूछना है? हमें x का क्या बताना है? एक मूल बताना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे करना। सबसे पहले जो हमें ये इक्वेशन दी है एक तरह से इसे हम नोट कर लेंगे। क्या x equal to under root में ट्वेल्व प्लस अंडर रूट में फिर ट्वेल्व प्लस अंडर रूट में फिर twelve plus dot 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 infinity तक गए हम, यानी कि ऐसे ही आगे हम चलते रहेंगे। तो इसमें हमें क्या करना है, सबसे पहले इस पहले वाले ट्वेल्व को छोड़कर ये जो इतना पूरा हमारा पोर्शन बचा ये, इसे हम क्या मान लेंगे, x मान लेंगे पूरे को। क्या मान लेंगे, x मान लेंगे। अब जब हमने पूरे को x मान लिया, अब हमारा क्या बचा यहाँ, अब हमारा सिर्फ बचा x under root twelve plus x। अब हम यहाँ क्या लिखेंगे, दोनों ओर वर्ग करने पर, दोनों ओर वर्ग करने पर तो x का वर्ग क्या होगा, एक्स स्क्वायर, और इस राइट हैंड साइड में क्या है, ट्वेल्व प्लस एक्स। हम इसका क्या करेंगे, वर्ग। जब इसका वर्ग करेंगे तो ये इस स्क्वायर से ये रूट हमारा क्या क्या होगा, कैंसिल होगा। तो हमारे यहाँ क्या बचा, x square equal to twelve plus x. अब ये एक्स स्क्वायर ऐसे ही, ये प्लस का एक्स इधर आके माइनस का एक्स, और ये प्लस का ट्वेल्व इधर आके माइनस का ट्वेल्व इक्वल टू क्या बचा, जीरो। अब इसके हमारे क्या करने हैं, फैक्टर करने हैं। तो ये जो अचर पद है इसकी मल्टीप्लाई किससे होगी, एक्स स्क्वायर के गुणांक से। एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है, एक, तो ट्वेल्व वन सा कितना होगा, ट्वेल्व होगा। ट्वेल्व को हम फोर थ्री ज़ा, यानी कि ये जो हमारा माइनस एक्स इसे हम क्या लिख सकते हैं, minus four x plus three x minus twelve equal to zero. अब ये जो हमारे प्रथम दो पद हैं इनमें हमारे क्या कॉमन है, इनमें हमारा x कॉमन है। x कॉमन लेंगे तो x minus four plus three common लेंगे तो x माइनस फोर। अब x माइनस फोर फिर से कॉमन है तो हम फिर से कॉमन ले लेंगे, तो हमारे यहाँ क्या बचेगा, x plus three equal to zero. अब अगर हम कहें कि x minus four equal to zero है तब हमारी x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, फोर हो जाएगी। अगर हम कहें कि x plus three equal to zero हो तब x की वैल्यू कितनी होगी, माइनस थ्री। यानी कि जो हमें इक्वेशन दी थी उससे हमारे कितने मूल आ गए? दो मूल आ गए। एक तो क्या आ गया? फोर आ गया और एक माइनस थ्री। अब इसमें से एक क्या आ गया? फोर और एक माइनस थ्री। अब इसमें से भी जो होगा वो हमारे क्या हो जाएगा? आंसर होगा। तो अगर हम देखें इसमें जो हमारा ऑप्शन नंबर ए है वो हमारे क्या है? ऑप्शन नंबर ए है हमारा माइनस थ्री। तो इस क्वेश्चन का जो हमारा ऑप्शन नंबर ए होगा वो हमारा क्या होगा? राइट आंसर होगा। Question number two, question number two क्या है? यदि x equal to under root में टू प्लस अंडर रूट में टू प्लस अंडर रूट में two plus dash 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 infinity हो तो x का एक मूल होगा। अभी जैसे हमने क्वेश्चन नंबर वन किया था सिमिलर ये क्वेश्चन क्या वैसा ही है। तो हमें ए, ए, एक इक्वेशन दी है उससे क्या निकालना है? एक्स का एक मूल निकालना है। और ये जो चार ऑप्शन दिए गए इसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो हमें मूल क्या दिया है? एक्स इक्वल टू रूट में टू, फिर रूट में टू, फिर रूट में टू, और ऐसे ही कहाँ तक गए? इन्फिनिटी तक। अब हम फिर से हमें क्या करना है, ये जो पहला रूट के अंदर टू है और ये प्लस, इसे हमें छोड़ देना। अभी ये जो हमारा इतना बचा पूरा ये, इसे हमें क्या मान लेना है? एक्स मान लेना है। फिर क्या करना है, हमें दोनों ओर वर्ग करना है। तो हम क्या लिखेंगे, दोनों ओर वर्ग करने पर, दोनों ओर वर्ग करने पर, तो ये लेफ्ट हैंड साइड का वर्ग होगा एक्स स्क्वायर, और यहाँ का वर्ग क्या होगा, ये जो राइट हैंड साइड का हम वर्ग कर देंगे, ये एक्स स्क्वायर। अभी ये स्क्वायर है, इससे रूट क्या हो जाएगा, कैंसिल, तो यहाँ हमारा क्या बचा, x square equal to two plus x. अब ये एक्स स्क्वायर ऐसे ही प्लस का एक्स इधर आगे माइनस का एक्स ये, और प्लस का टू इधर आगे माइनस का टू इक्वल टू क्या हो गया, जीरो। अब ये अचर पद जो दो है इसकी गुणा किससे होगी, एक्स स्क्वायर के गुणांक की। एक्स स्क्वायर गुणांक क्या है, वन है, तो दो की गुणा जब होगी एक में तो कितना आएगा, दो, और दो के अभाज्य गुणनखंड क्या होंगे, दो गुणा एक, यानी कि एक्स स्क्वायर ऐसे ही, यानी कि इस माइनस एक्स की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, minus two x plus x, minus two equal to zero. अब इन दोनों पदों में क्या कॉमन है, एक्स, तो यहाँ हो गया एक्स माइनस टू। इन दोनों पदों में क्या कॉमन है, वन कॉमन है, तो x minus two equal to zero. अब फिर से इन दोनों में क्या कॉमन है, एक्स माइनस टू, तो हम एक्स माइनस टू कॉमन लेंगे तो हमारे क्या आ जाएगा यहाँ, x plus one equal to zero. अब अगर x minus two equal to zero होगा तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू आ जाएगी। अगर x plus one equal to zero होगा तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस वन आ जाएगी। यानी कि ये जो क्वेश्चन नंबर टू है इसका जो ऑप्शन नंबर बी है वो हमारे क्या होगा, राइट आंसर होगा। मतलब हमारे तो इसके कितने मूल आ गए, दो मूल आ गए, मगर दोनों में से जो x इक्वल टू टू है वो इस चार ऑप्शन में से एक दिया है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, बी होगा, option number B. Question number three, question number three क्या है, समीकरणों two x plus y plus four equal to zero और x plus three y plus seven equal to zero का वर्जगुणन से हल हेतु प्राप्त समीकरण है। हमें ये जो दो समीकरण दिए हैं इसे वर्ज, इन दोनों को वर्जगुणन से हल करने के लिए, हल करने हेतु जो हमें समीकरण मिलेगा उसे क्या करना है, बताना है। तो अगर आपको वर्जगुणन विधि नहीं आती है तो इसका वीडियो मैं बना चुका हूँ, जिसका लिंक मैंने नीचे दिया है डिस्क्रिप्शन में। अब पहले इक्वेशन क्या है, two x plus y plus four equal to zero, और दूसरी इक्वेशन क्या है हमारी, x plus three y plus seven equal to zero. तो वर्ज गुणन विधि में हमें क्या करते हैं, सबसे पहले हमें इक्वल टू के राइट हैंड साइड में क्या लाना पड़ता है, ज़ीरो। तो यहाँ पहले से ही ज़ीरो है। अब हमें ये देखना पड़ ये देखना पड़ता है कि वो जो रैखिक समीकरण है किन दो चरों में दी गई है। यहाँ जो ये दो रैखिक समीकरण हमें किसमें दी गई हैं, एक तो x में और एक y में। X और y में दिए तो हमें सबसे पहले लिखना है x, उसके नीचे बटा खींचना है, फिर क्या लगाना है बराबर, फिर हमें क्या लिखना है y, उसमें बटा खींचना है, फिर हमें क्या लिखना है एक, उसके नीचे क्या खींचना है बटा लिखना है। फिर हमें क्या करना है, जब यहाँ x को हमें देखेंगे तो ये x वाले नंबरों को हम छुपा लेंगे। अब x को जब छुपा लेंगे तो यहाँ y के मल्टीप्लाई में कुछ नहीं है तो हम क्या मान ले रहे हैं एक, और ये वन के मल्टीप्लाई किसमें होगी, सेवन में होगी, तो वन सेवन ज़ा सेवन, बीच में हमारा क्या आएगा इधर माइनस आएगा। अब इस फोर की मल्टीप्लाई किसमें होगी, थ्री में, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। अब हम जब y को देखना है तो y वाले को हम छुपा लेंगे, इधर x के मल्टीप्लाई में कुछ नहीं है तो हम क्या मान लेंगे वन। अब इस फोर की मल्टीप्लाई किसमें होगी, वन में होगी, तो फोर वन ज़ा फोर, और इस सेवन की मल्टीप्लाई किसमें होगी, टू में, सेवन टू ज़ा फोर्टीन। अब एक की बात है, यानी कि जब अचर पद की बात होगी तो ये जो अचर पद है इन्हें हम क्या करेंगे, छुपा लेंगे। और ये जो x की मल्टीप्लाई में है ये क्या टू, इसकी मल्टीप्लाई किसमें होगी, थ्री से, टू थ्री से कितना होगा सिक्स, माइनस लगाएँगे, ये वन वन ज़ा वन। हमारा जो आंसर दिया है इसी फॉर्म में दिया है, तो यानी कि ये जो क्वेश्चन नंबर थ्री है इसका जो ऑप्शन नंबर बी है वो हमारा क्या होगा, राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर थ्री का। Question number fourth, question number fourth क्या है हमारा, समीकरणों six x minus five y equal to eleven और two x plus y equal to seventeen से y का विलोपन करने पर x में प्राप्त समीकरण है। हमें क्या निकालना है, x में प्राप्त समीकरण निकालना है, और ये जो चार ऑप्शन दिए गए इसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो हमारी जो दो समीकरण दिए हैं वो क्या दिए हैं, पहली दी है six x minus five y equal to eleven और दूसरी two x plus y equal to seventeen. हमें इन दोनों समीकरणों में क्या करना है, y का विलोपन करना है। जब हम y का विलोपन कर देंगे तो x में समीकरण आ जाएगा, यानी कि ये जो दोनों समीकरण है इन्हें एक तरह से किस विधि से हल करना है, विलोपन विधि से हल करना है। अगर विलोपन विधि से समीकरणों को हल करना नहीं आता है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक दिया है, आप वहाँ से पहले इस वीडियो को जाके देख सकते हैं क्या विलोपन विधि से समीकरणों को हल करना। तो इसमें क्या करते हैं हम, इस विधि में हमें जो दो चर दिए गए होते हैं उसमें से किसी एक चर को काटना पड़ता है, फिर हमें दूसरे चर की वैल्यू मिल जाती है। मगर यहाँ हमें बोल रहा y को, y का क्या करने में विलोपन, यानी कि हमें y को ही काटना पड़ेगा। तो तो एक तो हमारा प्लस माइनस होना चाहिए, दूसरा ये जो चर है वाई, इसके आगे नंबर एक जैसा होना चाहिए। यहाँ तो वाई के आगे पाँच है और यहाँ वाई के आगे एक है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, पहले समीकरण दो में किससे गुणा करनी पड़ेगी, पाँच से गुणा करनी पड़ेगी। तो समीकरण एक तो हमारी ऐसी रहेगी six x minus five y equal to one. समीकरण दो हमारी क्या हो जाएगी, पाँच की दो से गुणा होगी, पाँच दूनी दस एक्स प्लस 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 पाँच की वाई में होगी पाँच वाई, और सत्रह पंजे हमारा कितना होगा, सत्रह पंजे पिचासी। ये समीकरण दो। अब हम क्या यहाँ पर क्या लिखेंगे, जोड़ने पर। जब हम जोड़ने पर लिखेंगे तो ये तो plus minus cancel, ten x और सिक्स एक्स कितना हो जाएगा, सिक्सटीन एक्स, एट्टी फाइव और इलेवन हमारा क्या हो जाएगा, नाइन्टी सिक्स। अब यहाँ से हम एक्स की वैल्यू भी निकाल सकते हैं, मगर हमें इसी फॉर्म में आंसर दिया है, यानी कि जो क्वेश्चन नंबर फोर्थ है इसका जो ऑप्शन नंबर डी है वो हमारा क्या होगा, राइट आंसर होगा। Question number five, question number five क्या, वह समीकरण जिसके मूल फाइव वन थ्री है तो होगी। हमें क्या इसमें पूछा, हमें एक समीकरण पूछी है, जबकि उस समीकरण के हमें मूल दिए हैं क्या, फाइव वन थ्री दिए हैं। तो जो तो जो दो मूल दिए हैं उसमें जो पहला मूल पाँच दिया उसे मैं क्या मान ले रहा हूँ, अल्फा मान ले रहा हूँ, और जो दूसरा मूल तीन दिया उसे मैं क्या मान ले रहा हूँ, बीटा मान ले रहा हूँ। तो जब हमें दो मूल दिए होते हैं अल्फा और बीटा, तो जो हमारा समीकरण बनाने का सूत्र होता है वो क्या होता है, एक्स स्क्वायर माइनस मूलों का योगफल, मूलों का योगफल यानी कि alpha plus beta into x, मूलों का क्या हो गया हमारा योगफल हो गया, मूलों का योगफल, फिर प्लस क्या होता है मूलों का गुणनफल इक्वल टू ज़ीरो। ये जो हमारा फॉर्मूला है ये क्या होता है समीकरण बनाने का। तो एक्स स्क्वायर ऐसे ही मूलों का योगफल अल्फा प्लस बीटा की जगह क्या आ जाएगा हमारा five plus three into x, alpha into beta की जगह क्या आ जाएगा five into three equal to zero. अभी एक्स स्क्वायर ऐसे ही फाइव और थ्री कितना हो जाएगा eight x plus five three ज़ा फिफ्टीन इक्वल टू ज़ीरो। तो ये हमारी क्या हो गई समीकरण हो गई। यानी कि ये जो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है इसका जो हमारा ऑप्शन नंबर ए है वो हमारा क्या होगा, राइट आंसर होगा। Question number six, question number six क्या है, समीकरणों x plus y equal to thirteen और two x plus three y equal to thirty two का हल है। हमें ये दो समीकरण दिए, इन्हें क्या करना है, हल करना है। ये जो पहली समीकरण है इसे मैं क्या मान ले रहा हूँ समीकरण एक, और ये जो दूसरी समीकरण है इसे मैं क्या मान ले रहा हूँ समीकरण दो। अब इन दोनों समीकरणों को हल करना है। हमें समीकरणों को हल करने की कितनी विधि होती है, तीन विधि होती है। कौन कौन सी, वर्जगुणन विधि, प्रतिस्थापन विधि, विलोपन विधि। हम इन तीनों विधि में से किसी भी विधि से इस इन दोनों समीकरणों को हल कर सकते हैं। सबसे आसान विधि कौन सी होती है, विलोपन विधि। तो हम इन दोनों समीकरणों को किस विधि से हल करेंगे, विलोपन विधि से। तो विलोपन विधि से ये कैसे हल होंगे, हमें किसी एक चर को पहले क्या करना पड़ेगा, कैंसिल, या तो एक्स को या वाई को। अगर हम वाई, वाई वाले चर को कैंसिल करते हैं तो हमें एक्स की वैल्यू मिलेगी, अगर एक्स को कैंसिल करते हैं तो वाई को। मगर हमें वाई को कैंसिल करने के लिए पहले यहाँ हमें क्या लाना पड़ेगा, थ्री लाना पड़ेगा ये ऊपर वाले वाई के आगे।
यहाँ थ्री कैसे आएगा? जब इसमें पूरी समीकरण में किससे मल्टीप्लाई कर दूँ? थ्री से कर दूँ। दूसरा हमें इसके चिन्ह भी चेंज करने पड़ेंगे। तो हम पहले क्या करेंगे? हम लिखेंगे समीकरण एक में तीन से गुणा करने पर। समीकरण एक में तीन से गुणा करने पर। तो ये समीकरण एक है, इसमें पूरे में किससे गुणा हो जाएगी? तीन से। तो थ्री की एक्स में होगी कितनी हो जाएगी? थ्री एक्स, थ्री की वाई में होगी थ्री वाई, और थर्टीन थ्री से कितना हो जाएगा? Thirty nine. Equation one. Equation two हमारी ऐसी की ऐसी उतर जाएगी। अब जो y के आगे नंबर है, यहाँ तो एक जैसा हो गया, मगर अभी उन उन दोनों के आगे क्या है? प्लस। एक के आगे हमें क्या लाना पड़ेगा? माइनस। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे? घटाने पर। जब घटाने पर लिखेंगे तो यहाँ भी माइनस हो जाएगा, यहाँ भी माइनस हो जाएगा और यहाँ भी माइनस। अब जब हम जोड़ेंगे तो ये तो हमारा कैंसिल हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा? थ्री एक्स में से जब टू एक्स जाएगा एक्स, और जब थर्टी नाइन में से टू जाएगा हमारा कितना बचेगा? सेवन। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? सेवन आ गई। अब इस एक्स की वैल्यू सेवन को हम कहाँ कहाँ रखेंगे? समीकरण एक में। जब हम समीकरण एक में रखेंगे एक्स की जगह कितना? सेवन। तो ये कितना हो जाएगा? Seven plus y equal to thirteen. Y equal to कितना होगा? Thirteen minus seven. Thirteen minus seven हमारा कितना होता है? सिक्स होता है। तो इस समीकरण के हल क्या हुए? एक तो x इक्वल टू सेवन, दूसरा y इक्वल टू सिक्स। यानी कि ये जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, इसका जो ऑप्शन नंबर डी है, वो हमारा क्या होगा? राइट आंसर होगा। क्वेश्चन सेवन्थ क्वेश्चन सेवन्थ क्या है हमारा? समीकरण x square minus three x minus twenty eight equal to zero के मूलों का योग होगा। हमें एक समीकरण दिए, इसमें क्या निकाल, इसमें क्या पूछा? मूलों का योग पूछा है। तो जो हमारे समीकरण दिए वो क्या दिए? X square minus three x minus twenty eight equal to zero. तो हमें क्या करना है? पहले अचर पद की मल्टीप्लाई किससे करनी पड़ेगी? एक्स स्क्वायर के गुणांक से। हम कर क्या रहे हैं? इसके पहले फैक्टर कर रहे हैं। तो फैक्टर के लिए हमें क्या करनी पड़ेगी? ये जो अचर पद है इसकी गुणांक किसकी होगी? एक्स स्क्वायर के मल्टीपल से। कितना है? वन। अट्ठाईस की जब एक में होगी कितना होगी? अट्ठाईस। अट्ठाईस के हम क्या करेंगे? अभाज्य गुणनखंड। तो अभाज्य गुणनखंड क्या होंगे? सात चौक अट्ठाईस, चार एकम चार। तो एक्स स्क्वायर ऐसे ही, तो इस माइनस तीन एक्स की जगह मैं क्या लिख दूंगा? Minus seven x plus four x minus twenty eight equal to zero. अभी जो प्रथम दो पद है इसमें मैं क्या कॉमन ले लूँगा? एक्स। तो ब्रैकेट में क्या बचेगा? एक्स माइनस सेवन। अब जो अंतिम दो पद है इसमें क्या कॉमन लूंगा? फोर। तो ब्रैकेट में क्या बचेगा? X minus seven equal to zero. अब एक्स माइनस सेवन हम फिर से कॉमन लेंगे तो यहाँ हमारा क्या बचेगा? X plus four equal to zero. अब अगर x minus seven equal to zero होगा तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी? सेवन। अब यदि x equal to four equal to zero होगा तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी? माइनस फोर। तो ये दो मूल आ गए, इन दोनों मूलों का हमें क्या निकालना है? योगफल। तो सेवन प्लस माइनस फोर, तो ये seven plus minus minus seven में से फोर गया थ्री। तो यानी कि ये इस समीकरण के जो दो मूल हुए हमारे, इनका जो योगफल हुआ क्या हुआ? थ्री हुआ। यानी कि जो क्वेश्चन नंबर सेवन है इसका जो ऑप्शन नंबर ए है वो हमारा क्या होगा? राइट आंसर होगा।
Question number eight question number eight क्या समीकरण two x square minus eleven x plus five equal to zero में मूलों का योगफल होगा। जैसे अभी हमने क्वेश्चन नंबर सेवन करा, सिमिलर क्वेश्चन क्या हमारा वैसा ही है। तो जो हमारी समीकरण दी है वो क्या दी है? Two x square minus eleven x plus five equal to zero. अब हमें क्या करना है? पहले इसके क्या करने पड़ेंगे? गुणनखंड। तो इस अचर पद की गुणा किससे होगी? एक्स स्क्वायर के मल्टीपल से। तो यहाँ एक्स स्क्वायर के मल्टीप्लाई में क्या है? टू। तो अचर पद की गुणा जब टू से होगी तो फाइव टू से कितना होगा? टेन। अब टेन के हमें क्या करने पड़ेंगे? अभाज्य गुणनखंड। तो पाँच दूनी दस, दो एकम दो। तो इसके अभाज्य गुणनखंड क्या हुए? पाँच गुणा दो गुणा एक, यानी कि टू एक्स स्क्वायर। ऐसे ही मैं इस इलेवन एक्स की जगह क्या लिख सकता हूँ? टेन और वन, यानी कि इलेवन एक्स की मैं जगह लिख सकता हूँ माइनस टेन एक्स और minus one x plus five equal to zero. क्यों लिखा है ऐसे? क्योंकि माइनस टेन एक्स और माइनस वन एक्स हमारा कितना होगा? माइनस इलेवन एक्स। अभी जो प्रथम दो पद है इसमें मैं क्या कॉमन लूंगा? टू एक्स, तो यहाँ हमारे क्या बचेगा? एक्स माइनस फाइव। और जो अंतिम दो पद है इसमें मैं क्या क्या कॉमन लूंगा? माइनस वन। तो ये माइनस वन से माइनस वन क्या है? यहाँ एक्स बचा, प्लस माइनस माइनस यहाँ फाइव बचा, इक्वल टू जीरो। अब एक्स माइनस फाइव हमने फिर से कॉमन ले लिया, तो यहाँ हमारे क्या बचा? Two x minus one equal to zero. अगर अब हम कहें कि x minus five equal to zero है तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी? फाइव, यानी कि ये पहला मूल आ गया। अगर two x minus one equal to zero है तो टू एक्स इक्वल टू one हो जाएगा, एक्स की इक्वल टू क्या हो जाएगा? वन बाई टू। ये क्या होगा? वन बाई टू। ये हमारे दो मूल तो आ गए, हमें इनका क्या निकालना है? योगफल, यानी कि five plus one by two इनका योगफल। योगफल अब इसके पाँच के बटे में एक मान के इनके क्या लेंगे? लासा। लासा कितना होगा? दो। एक से दो हमारे कितने बार में जाएगा? दो बार में। दो की जब पाँच में होगी कितना आएगा? दस। पाँच दूनी दस, ये कितना हो जाएगा? दस और एक ग्यारह, ग्यारह बटे दो। ये हमारे क्या आ गया? मूलों का योगफल आ गया इस समीकरण के। तो जो क्वेश्चन नंबर एट है इसका जो ऑप्शन नंबर बी है वो हमारे क्या होगा? राइट आंसर होगा। Question number nine, question number nine क्या हमारा? यदि समीकरण x square minus p x plus eight p minus fifteen equal to zero के दोनों मूल समान है तो पी का मान बताना है। अब ये जो हमारी समीकरण दी गई है x square minus p x plus eight p minus fifteen equal to zero, हमसे कहा गया कि इसके जो दोनों मूल हैं वो क्या समान है, तब हमें पी की वैल्यू निकालनी है। जब किसी भी द्विघात समीकरण के दोनों मूल समान होते हैं तो हमारी कंडीशन क्या होती है? तब हमारा जो बी स्क्वायर होता है इक्वल टू किसके होता है? फोर ए सी के। तो अब ये जो हमारी समीकरण दी है इसकी हम तुलना किससे करेंगे? जो द्विघात समीकरण का व्यापक रूप होता है, क्या होता है? A x square plus b x plus c equal to zero. तो अब जो ये हमारे क्वेश्चन में समीकरण दिए हैं, यानी कि हम समीकरण एक मान ले रहे हैं, इसे समीकरण दो। तो जब समीकरण एक की तुलना समीकरण दो से होगी तो हमारी ए की जगह क्या आएगा? ए की जगह एक आ जाएगा, क्योंकि यहाँ एक्स स्क्वायर के मल्टीप्लाई में क्या है? ए है, और यहाँ एक्स स्क्वायर के मल्टीप्लाई में वन है, तो ए की वैल्यू कितनी आ गई? वन। और यहाँ एक्स की मल्टीप्लाई में क्या है? बी है, और यहाँ एक्स की मल्टीप्लाई में माइनस पी है, तो बी की जगह कितना आ गया? माइनस पी। अब ये जो पूरा बचा ये क्या है हमारा? अचर पद है, और यहाँ अचर पद क्या है? सी। तो सी की वैल्यू कितनी आ गई? एट पी माइनस फिफ्टीन।
अब इन ए बी सी की वैल्यू कहाँ लगाएँगे? इस इस समीकरण में क्या? B square equal to four A C में। तो बी की जगह क्या आएगा? माइनस पी तो माइनस पी की power two four into A की जगह वन सी की जगह एट पी माइनस फिफ्टीन। अब माइनस पी का स्क्वायर पी स्क्वायर हो जाएगा। फोर की जब अंदर मल्टीप्लाई होगी, फोर एट से थर्टी टू पी और फोर की जब फिफ्टीन में होगी तो सिक्सटी होगा। अब पी स्क्वायर ऐसे ही हमारा, ये थर्टी टू पी इधर आके हमारा माइनस का और ये माइनस का सिक्सटी इधर आके प्लस का सिक्सटी इक्वल टू हमारा क्या हो गया? ज़ीरो हो गया। अब हमें इसके क्या करने पड़ेंगे? फैक्टर करने पड़ेंगे। तो फैक्टर कैसे होंगे? ये जो अचर पद है जो ये सिक्सटी, इसकी मल्टीप्लाई किससे होगी? पी स्क्वायर के मल्टीपल से, यानी कि पी स्क्वायर के पी स्क्वायर के मल्टीपल है यहाँ हमारा क्या वन है तो सिक्सटी की मल्टीप्लाई जब वन से होगी तो हमारा क्या होगा? सिक्सटी हो जाएगा। अब सिक्सटी को हम क्या करेंगे? अभाज्य गुणनखंड तो दो से ये साठ तीस बार में जाएगा, दो से ये तीस पंद्रह बार में जाएगा, ये पंद्रह तीन से पाँच बार में जाएगा और ये पाँच पाँच से एक बार में जाएगा। तो दो दूनी चार, दो दूनी चार चार पंजे कितना हो गया ये हमारा? बीस हो गया, चार पंजे बीस। हम इसे ऐसे भी कह सकते हैं, क्या? पाँच तीन पंद्रह पंद्रह दूनी तीस तीस और दो कितना हो जाएगा? बत्तीस। तो पी स्क्वायर माइनस इस बत्तीस पी को मैं क्या लिख दूँगा? Minus thirty P minus two P plus sixty equal to zero. अब हम क्या करेंगे? ये जो P square minus thirty P minus two P plus sixty equal to zero है, इन प्रथम दो पदों में हम क्या कॉमन लेंगे? पी कॉमन लेंगे। तो यहाँ हमारा क्या बचेगा? पी माइनस थर्टी। अब ये अंतिम दो पदों में जब पी कॉमन टू कॉमन लेंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा? P minus thirty equal to क्या? ज़ीरो। अब पी माइनस थर्टी हम फिर से कॉमन ले लेंगे इधर, तो यहाँ क्या बचेगा? P minus two equal to zero. अब एक बार जब p माइनस थर्टी के इक्वल टू ज़ीरो होगा तो p इक्वल टू कितना हो जाएगा? थर्टी। जब एक बार p minus two equal to zero हो तो p की वैल्यू कितनी आ जाएगी? टू। यानी कि p की कितनी वैल्यू आ गई? टू। एक टू और एक थर्टी। यानी कि जो क्वेश्चन नंबर नाइन है, इसका जो ऑप्शन नंबर डी है वो हमारा क्या होगा? राइट आंसर होगा। Question number ten, question number ten क्या, यदि x square minus sixteen x plus k equal to zero के मूल बराबर हैं तो के का मान होगा। जैसे अभी हमने क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है, ये सिमिलर ही क्वेश्चन हमारा वैसे ही होगा। तो हमें क्या करना है, पहले जो समीकरण दी गई है उसकी हमें किससे किससे को इसकी हमें क्या करेंगे, तुलना करेंगे। किससे करेंगे, जो द्विघात समीकरण का व्यापक रूप होता है, A x square plus B x plus equal to zero. जब तुलना होगी तो ए की जगह कितना आएगा, माइनस वन, क्योंकि यहाँ एक्स स्क्वायर के मल्टीप्लाई में ए है और यहाँ एक्स स्क्वायर की मल्टीप्लाई में वन है। बी का बी की जगह कितना आएगा, माइनस सिक्सटीन, क्योंकि यहाँ एक्स की मल्टीप्लाई में बी है, यहाँ एक्स की मल्टीप्लाई में माइनस सिक्सटीन है।
और यहाँ अचर पद क्या है? सी और यहाँ अचर पद क्या है? के है। अब जब द्विघात समीकरण के दोनों मूल क्या होते हैं? बराबर तो हमारी कंडीशन क्या होती है? B square equal to four A C. अब इसमें हम क्या लगाएँगे? बी की जगह माइनस सिक्सटीन तो माइनस सिक्सटीन की power two plus four into one into C की जगह कितना आ जाएगा? के आ जाएगा। तो माइनस सिक्सटीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा? Two hundred fifty six equal to कितना हो जाएगा? फोर के। अब हम यहाँ से क्या निकालेंगे? के की वैल्यू तो के की वैल्यू कितनी हो जाएगी? Two fifty six upon four. Four से इसे हम क्या कर, इसे क्या करेंगे? कैंसिल। तो ये फोर सिक्स ट्वेंटी फोर, वन बचा, फोर फोर या सिक्सटीन। तो के की वैल्यू कितनी आ गई यहाँ से हमारी? सिक्सटी फोर। यानी कि इसमें कोई ऑप्शन तो है नहीं हमारा। तो ये जो डी ऑप्शन होगा इनमें से कोई नहीं, ये हमारा राइट आंसर होगा। तो ये क्वेश्चन नंबर टेन हमारा कंप्लीट।